हाथी निकल गया है, पूंछ अभी रह गई है।
कोई टीम अभी है नहीं जो भारत को बैटिंग अभी रोक सकती है।
या India अगर दो या तीन स्पिनर के साथ भी उतरे तो कैसे सामना करेंगे साउथ अफ्रीकन?
सूर्य कुमार यादव को चांस, मौका मिलना चाहिए।
आउट हो जाएंगे भारत के बैट्समैन।
World Cup 2023 अपना आधा सफर पूरा कर चुका है, अब यह अपने आखिरी पड़ाव की तरफ बढ़ चला है। इस पड़ाव में भारत का मुकाबला होने जा रहा है South Africa से। भारत और South Africa अब तक की दो सबसे बेहतरीन टीमें रही हैं इस World Cup में, और इन दोनों के बीच जो लड़ाई है वो है कि टॉप पर कौन रहेगा, point table पर कौन रहेगा। इसी World Cup पर बातचीत करने के लिए और इस मुकाबले पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ हैं Sandeep Patil सर। संदीप जी सर, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
और मेरे साथ हैं Monty Panesar, इंग्लैंड के Monty Panesar, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
जी, मैं इस मुकाबले की शुरुआत में या इस शो की, World Cup के इस शो की शुरुआत करूंगा संदीप सर से एक सवाल के साथ, जो ये है कि जब टॉप टू की लड़ाई हो गई हो, सेमीफाइनल से आगे बढ़ गया है एक तरह से मुकाबला, क्योंकि दोनों टीमों का सेमीफाइनल खेलना तय है, तो अब ये टॉप टू पर की लड़ाई में कौन सी टीम बाजी मारेगी?
हाथी निकल गया है, पूंछ अभी रह गई है, और ये पूंछ जिसकी ज़्यादा हिलेगी <laughs> उसका पलड़ा भारी रहेगा। लेकिन होम एडवांटेज ज़रूर भारत के पक्ष में है। लेकिन दोनों टीमों ने बहुत अच्छा सफ़र तय किया है शुरू से लेके अब तक। और जैसे आपने कहा कि दो, ये नंबर दो पे दोनों टीम पहुंच पहुंचने वाली है, ऐसा हम समझते हैं। और ज़बरदस्त टक्कर होने वाली है, क्योंकि बराबर दोनों टीम का जो बैलेंस देखे, प्रदर्शन देखे, दोनों टीम में बहुत ही अच्छा संतुलन उन्होंने रखा है और कांटे का मुकाबला होगा।
जी, इस मुकाबले में निश्चित रूप से जैसा आपने कहा कि होम एडवांटेज के कारण कहीं ना कहीं पलड़ा माना जा रहा है कि भारत का भारी रहेगा, लेकिन South Africa ने जिस तरह से परफॉर्म किया है और ख़ास करके Quinton de kock ने जो बैटिंग की है, 500 से ज़्यादा रन बना चुके हैं, 404 सेंचुरी लगा चुके हैं, इस बल्लेबाज को रोकने के लिए भारत क्या स्ट्रेटजी अपना सकता है?
स्ट्रेटजी तो बनेगी जब मैच की शुरुआत होगी या मैच के पहले दिन जब विकेट देखी जाएगी, उसके बाद तय होगा कि कौन से गेंदबाज को खिलाना है। और एक जो बात होती है क्रिकेट के खेल में, लॉ ऑफ एवरेजेस, हमने देखा है बार बार, ऐसा नहीं कि you know चार शतक किया किया है तो पांचवा भी हो जाएगा।
जी,
हम चाहते हैं कि प्रदर्शन जो अच्छा दिखाया है Quinton de kock ने, वो अच्छा रखे, लेकिन एक ही ये ऐसा बल्लेबाज नहीं है जो you know consistency से खेल रहा है। क्लासन है उनके पास, बहुत सारे बा, बाकी भी अच्छे बल्लेबाज है। वांडर डुसे ने भी शतक लगाया है, डेविड मिलर किलर जिसको कहते हैं, वो है।
डेविड मिलर भी, <laughs> जी
अच्छा बॉलिंग अटैक है, रबाडा, अंगीडी, तो देखना पड़ेगा you know कि किस तरह का चुनाव होता है भारतीय टीम के ग्यारह खिलाड़ियों में।
जी, जैसा कि हमने बात की संदीप सर बता रहे हैं कि एक खिलाड़ी भले ही बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा हो, लेकिन लॉ ऑफ एवरेज ये कहता है कि कहीं ना कहीं तो डाउन होगा खिलाड़ी। यही उम्मीद India करेगी कि Quinton de Kock India के खिलाफ ना चलें। अ, मैं अगला सवाल लेकर आऊँगा मोंटी सर के पास। मोंटी जी, ये बताइए कि जिस तरह से अ, India टारगेट करेगा Quinton de Kock या वांडर डुसेन को, South Africa की क्या स्ट्रेटजी हो सकती है इंडियन बैट, बैटर के खिलाफ?
Um, एक left arm you know bowler है जॉनसन, वो काफ़ी हाई आर्म बॉलर एंड वो भी जब हम देखते हैं जैसे बॉलिंग करते हैं ना, आगे से बॉल डालते हैं, स्विंग करते हैं, फिर बाद में क्या करेंगे ना, टीज करते हैं बैट्समैन को, थोड़ा इंसेंटिव देते हैं, वो बैक ऑफ लेंथ बॉल डालेंगे, थोड़ी विड्थ देते हैं, पर because उसकी हाइट काफ़ी हाई है, आठ फीट के you know ball आती है, सो वो फिर कोशिश थोड़ा देंगे रूम बैट्समैन को मारने के लिए एंड वो फिर आउट हो जाएंगे भारत के बैट्समैन।
जी। जी।
ऐसी उम्मीद है जो विवा बुम्मा की दैट भारत के बैट्समैन ऐसे आउट हों, because you know जब हम South Africa की बॉलिंग देख रहे हैं, रबाडा की भी बड़ी अच्छी बॉलिंग है, वो भी तेज गेंदबाजी करते हैं, फिर हैवी लेंथ जो है ना वो प्रॉब्लम I think कर सकती है भारत बैट्समैन को।
जी। जी। जी, अ, जैसा कि आप कह रहे हैं कि यौन, Marco Jansen एक ऐसे गेंदबाज है जिन जो टारगेट करेंगे अपनी हाइट से और खा-, खास करके वो, अ, बाउंसर या इस तरह की गेंदों का इस्तेमाल कर सकते हैं शॉर्ट लेंथ की गेंद पर। अ, मैं बॉलिंग पर ही, अ, आऊँगा। अ, संदीप सर, जनरली India की जब बात होती है क्रिकेट की तो बैटर्स की बात होती है, लेकिन अगर हम इस टूर्नामेंट को देखें तो बॉलर्स ने गजब का परफॉर्म किया है और हमने देखा कि बहुत कम, अ, ज़्यादातर मौक़ों पे उन्होंने दूसरी टीमों को सस्ते पे आउट किया है। तो ये माना जाए कि, अ, कुछ चेंजेस आए हैं पिछले कुछ सालों में जो क्रिकेट में, वो दिख रहा है इस World Cup में?
नहीं, ये एक बहुत you know अच्छी और लाजमी है कि मैच सिर्फ बल्लेबाजों से जीता नहीं जाता, you know गेंदबाजों का भी बहुत अहम प्रदर्शन रहता है। और जिस तरह की गेंदबाजी हुई है, जिस तरह से वापसी की है भारतीय गेंदबाजों ने, खास करके अच्छी शुरुआत मिलने के बावजूद जिस तरह से शमी या कहो, बुमराह कहो, कुलदीप यादव कहो, जाडेजा कहो, बेहतरीन प्रदर्शन रहा है। और ये भी हमें समझना होगा कि सिर्फ पांच बॉलर के साथ भारतीय टीम गई है पिछली मैच और ये ये जो अभी मैच चल रहा है उसके इसलिए जिम्मेदारी बढ़ती है, लेकिन जिम्मेदारी जो दी गई है उसे निभाना किस तरह से, ये भी दिखाया है भारतीय गेंदबाजों ने।
जी, अ, मैं कुछ स्टैट्स की मदद लूँगा यहाँ पे बॉलिंग की ही बात करते हुए। अ, मैं अभी देख रहा था कि पावर प्ले में कितने, अ, किस टीम ने ज़्यादा विकेट लिए हैं, अ, मिडिल ओवर्स में ज़्यादा विकेट किस टीम ने लिए हैं, तो India यहाँ पे नंबर वन नहीं है, दूसरे या तीसरे नंबर पर रह रही है टीम। लेकिन India की जो सबसे बड़ी खासियत दिखी इस पूरे चैट, अ, स्टेट्स में मैं, मैंने देखी कि इकोनॉमी रेट India का काफ़ी कम है। India, इंडियन गेंदबाज काफ़ी कंजूसी से बॉलिंग कर रहे हैं। क्या इससे फ़र्क पड़ता है? क्योंकि डेथ ओवर्स में या बाद में हम जो वापसी करते हैं, इकोनॉमी का कितना फ़र्क पड़ता है?
नहीं, बहुत ही फ़र्क पड़ता है और बड़ा योगदान भी रहा है हमारे भारतीय गेंदबाजों ने। और अभी अभी मैंने कहा कि जिस तरह की वापसी की है, जो स्ट्राइक शुरू में उन्होंने दिया है, वो बहुत अहम माना जाता है। और बीच वाले जो ओवर्स होते हैं, ये नहीं कि सिर्फ शुरुआत और जो आखिरी ओवर्स होते हैं वो अहम रहते हैं, बीच वाले ओवर सबसे महत्वपूर्ण रहते हैं, जहाँ पे रविंद्र जाडेजा और कुलदीप यादव ने विकेट छटकाई है और वो सबसे अच्छी बात रही है भारतीय गेंदबाजों के लिए।
जैसे कि बात बात हुई कि जो हमारे इकोनॉमी इकोनॉमिकली ज़्यादा अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं इंडियन, उससे भी प्रेशर बना रहे हैं दूसरे विपक्षी टीमों पर। अगर हम South Africa की बात करें तो उनके पास वो स्पिनर्स नहीं हैं, हालांकि केशव महाराज अच्छा कर रहे हैं लेकिन उनके अलावा कोई दूसरा स्पिनर नहीं है। अगर जब बात होती है इस मुकाबले की और ये मैच है ईडन गार्डन्स पर, वहाँ पे ओस कम पड़ेगी ये माना जा सकता है, क्योंकि वो India का वो पार्ट है जहाँ कम ओस गिरती है। तो इससे कितना मुश्किल होगा उनके लिए, South Africa के लिए, या India अगर दो या तीन स्पिनर के साथ भी उतरे तो कैसे सामना करेंगे साउथ अफ्रीकन?
वो लुक, देखो रोहित शर्मा के पास दो है विकेट टेकिंग बॉलर्स, वो है कुलदीप यादव और जसप्रीत बुमराह। जब भी उसको विकेट चाहिए वो बुलाता है दोनों को एंड विकेट वो निकालते हैं। एंड ईडन गार्डन्स पिच ऐसा है जो पिच में ग्रास बहुत कम है, बहुत ड्राई विकेट है, सो बॉल घूमती है। So I think South Africa भी दो स्पिनर खिलाएंगे एंड India भी, India में भी तीन खेल सकते हैं, you know Ravindra Ashwin में भी you know खेलेंगे। बाद में फिर शमी आ, आता है, वो देखो थर्टीन गेम्स में फोर्टी विकेट्स उसने ली है।
जी।
सो वो है अभी नॉन निगोशिएबल। वो तो पहला नाम तो Mohammed Shami का आता है, फिर विराट कोहली, फिर सब आएंगे। वो है मैच विनर, उसका ही सब तालियां उसकी बज रही हैं, कह रहे हैं ये Mohammed Shami का World Cup अभी है, because bowler wicket निकालते हैं ना, रोहित शर्मा के लिए बहुत फिर आसान होता हो जाता है रन चेस करना, गेम को सेट कैसे करना। एंड um, कोई टीम अभी है नहीं जो भारत को बैटिंग अभी रोक सकती है। सो South Africa की टीम है, फास्ट बॉलर्स है, स्पिनर भी है, मुझको तो कोई अंदाज भी नहीं है कौन टीम है ये World Cup की जो भारत की बैटिंग रोक सके। अभी कोई टीम नहीं अभी है।
जी, जैसा कि मोंटी कह रहे हैं कि इंडियन बैटिंग इतनी दमदारी से आगे बढ़ रही है, इतना शानदार बैटिंग कर रही है इंडियन टीम, तो उसको रोक पाना मुश्किल है। इसी सवाल में एक, चूंकि एक सवाल निकल रहा है संदीप सर कि हार्दिक पांड्या अभी टीम से बाहर चल रहे हैं और वो आएंगे, वो आएंगे तो कोई ना कोई एक बैटर ही बाहर होगा, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन बन रहा था या तो सूर्य कुमार यादव या श्रेयस अय्यर, क्योंकि श्रेयस का थोड़ा अप एंड डाउन रहा है। तो क्या लगता है कि इन दोनों में से अगर दोनों के बराबर ही चल रही है श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव को, तो किसको बाहर बैठाया जाएगा?
ये निर्णय तो कप्तान और कोच उनको लेना है, लेकिन अगर मुझे पूछा जाए तो मैं श्रेयस अय्यर को बाहर करके हार्दिक पांड्या को खिलाऊंगा, क्योंकि सूर्य कुमार ऐसे खिलाड़ी है और जिस नंबर पे वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, श्रेयस नंबर श्रेयस अय्यर नंबर चार पे करते हैं और सूर्य कुमार यादव छः या सात पे करते हैं। और यहाँ ज़रूरी है नंबर छः और सात जडेजा के साथ या you know के एल राहुल के साथ जो अच्छी बैटिंग करे, तो उसके लिए मैं ज़्यादा चाहूँगा कि सूर्य कुमार यादव को चांस, मौका मिलना चाहिए।
जी, सूर्य कुमार यादव को चांस मिलना चाहिए। एक और बात, चूंकि ईडन गार्डन्स में मुकाबला है, क्या अश्विन के खेलने की संभावना देखते हैं इस मैच में?
नहीं, जिस तरह की सोच रही है, जिस तरह का सिलेक्शन रहा है पहले मैच से लेके, मुझे नहीं लगता कि तीन स्पिनर से उतरेंगी भारतीय टीम। हाँ, अगर कोई you know injury हो हो जाए कुलदीप या जाडेजा को, तो ही मुझे लगता है कि अश्विन को जगह मिलेगी या अश्विन को अंदर करके आप कुलदीप यादव को बाहर बिठाना चाहेंगे। लेकिन जिस तरह से कुलदीप यादव का प्रदर्शन रहा है, बहुत अहम विकेट उन्होंने बहुत जब भी चाहिए तब उन्होंने विकेट निकाल के दी है, तो बहुत कठिन निर्णय है ये कप्तान और कोच के लिए भी।
जी, जैसा कि संदीप सर कह रहे हैं कि तीन स्पिनर्स के साथ जाने की कोई संभावना नहीं है, India दो स्पिनर्स के साथ ही जाएगी और उम्मीद करते हैं कि भारत और South Africa के बीच जो ये मुकाबला होना है उसमें भारतीय टीम अपने जीत का सफ़र वैसे ही बरकरार रखेगी जैसे शुरुआत की है। भारत ने दमदार तरीके से अपने मैचेस जीते हैं और हम सारे फैंस की उम्मीद है, इंडियन फैंस की हमारी उम्मीद है और शुभकामनाएं भी कि भारतीय टीम इस मैच में प्रदर्शन अच्छा करे। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया संदीप सर, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मोंटी।
Thank you.
धन्यवाद।